क्वेश्चन नंबर पहला देखिए, भारत का नेशनल स्टॉक एक्सचेंज कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ बी ऑप्शन है जो है करेक्ट हो जाएगा, मुंबई। और हमारा अगला क्वेश्चन है, कनिष्क का दरबारी चिकित्सक कौन था? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। यहाँ ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, चरक। और हमारा अगला क्वेश्चन है, हॉर्नबिल त्योहार भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? यहाँ सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, नागालैंड। और हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा किसने तैयार की थी? इसका बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, पिंगली वेंकैया। और हमारा अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पुलिस एकेडमी कहाँ पर स्थित है? यहाँ बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, हैदराबाद। और हमारा अगला क्वेश्चन है, लैंड ऑफ द थंडरबोल्ट किस देश को कहा जाता है? यहाँ बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, भूटान। और हमारा अगला क्वेश्चन है, वित्त आयोग का उल्लेख किस अनुच्छेद में दिया गया है? यहाँ अनु अनुच्छेद ए जो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अनुच्छेद 280। और हमारा अगला क्वेश्चन है, किस महासागर की तटरेखा सबसे लंबी है? इसका सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, प्रशांत महासागर। और हमारा अगला क्वेश्चन है, चुलिया जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। यहाँ पे डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, राजस्थान। और हमारा अगला क्वेश्चन है, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? यहाँ सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, कर्नाटक। और हमारा अगला क्वेश्चन है, टिहरी बांध किस नदी पर बना है? आई होप कि आप इसका आंसर राइट देंगे। यहाँ डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, भागीरथी। और हमारा अगला क्वेश्चन है, ओलिवर ट्विस्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन थे?
यहाँ ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, चार्ल्स डिकेंस। और हमारा अगला क्वेश्चन है, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर कौन थे? यहाँ डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, पारसनाथ। और हमारा अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध के घोड़े का नाम क्या था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। यहाँ सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, कंठक। और हमारा अगला क्वेश्चन है, पल्लव वंश का संस्थापक कौन था? आई होप कि आप इसका आंसर राइट देंगे। यहाँ ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, सिम्हा विष्णु। और हमारा अगला क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र, प्रसिद्ध गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? यहाँ बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, विश्वामित्र। और हमारा अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता शब्द का प्रयोग करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? यहाँ सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, जॉन मार्शल। और हमारा अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गंगा परिषद की पहली बैठक किस शहर में आयोजित की गई थी? यहाँ बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, कानपुर। और हमारा अगला क्वेश्चन है, छापर मेला भारत के किस राज्य में आयोजित किया जाता है? यहाँ सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, पंजाब। और हमारा अगला क्वेश्चन है, भूटान का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? यहाँ ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, काला कोआ। और हमारा अगला क्वेश्चन है, डाउन्स घास के मैदान कहाँ पर पाए जाते हैं? यहाँ बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया। और हमारा अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? यहाँ बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, 1576 में। और हमारा अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी का युद्ध किन किन के बीच में लड़ा गया था? यहाँ सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, अकबर और महाराणा प्रताप। और हमारा अगला क्वेश्चन है, लंदन में द ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी?
यहाँ बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, दादा भाई नौरोजी। और हमारा अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? यहाँ डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, फ्रांस। और इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होती है। अगर आपके कोई भी डाउट्स हो वीडियो से रिलेटेड या किसी भी क्वेश्चन में आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट में। अगर हम अगर आपको हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक और एक शेयर करना ना भूलें अपने मित्रों में। और इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।